नमस्कार दोस्तों, आज मैं शेयर कर रही हूँ लौकी की बहुत ही आसान recipe जो खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है और इसे बनाना तो है ही आसान। तो यहाँ मैंने दो लौकी लिए हैं, ये बिल्कुल ताज़ी लौकी है। अब इसे सबसे पहले हम छील लेंगे और छीलने के बाद इसे धो लें, फिर इसे हम काटेंगे और चाकू की सहायता से लौकी को बारीक काट लें इस तरह से। और लौकी काटने के बाद इसे पानी में डाल दें ताकि ये काले ना पड़े। अब कढ़ाई में थोड़ा तेल डालेंगे, करीब तीन से चार चम्मच। तेल के गर्म होने पर आधा छोटा चम्मच सरसों डालेंगे, आधा चम्मच साबुत जीरा डालेंगे। इन दोनों को थोड़ा चटक जाने दें। साथ ही दो प्याज डाल देंगे। प्याज को इस तरह से स्लाइसेस में काट लें और इसे एक मिनट के लिए भून लेंगे। प्याज को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। इस recipe में प्याज थोड़े कच्चे ही अच्छे लगते हैं। अब पाँच से छः लहसुन लिया है, इसे काट लें। साथ ही तीन से चार हरी मिर्च भी डालेंगे। इसे भी आधे मिनट के लिए भून लें ताकि लहसुन का कच्चापन ख़त्म हो जाए। और अब आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी डालकर थोड़ा चला लें। साथ ही हम ये कटे हुए लौकी भी डाल देंगे और लौकी डालने के बाद नमक भी डाल दें स्वाद के हिसाब से और इसे चला लें। चलाने के बाद इसे हम ढककर पकाएँगे लो फ्लेम पर ताकि लौकी पानी को रिलीज़ कर दे। पाँच मिनट के बाद सब्ज़ी चेक कर लेंगे। लौकी हमारी फिफ्टी परसेंट पक चुकी है। इसमें थोड़ा पानी और डाल देंगे ताकि लौकी हमारी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए और मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए और पका लेंगे। सब्ज़ी चेक कर लेते हैं। लौकी हमारी पूरी तरह से पक चुकी है। इस तरह से लौकी को थोड़े मैश कर दें और अब इसमें थोड़ा सा चीनी डालेंगे। चीनी डालने से lauki ki sabji बहुत ही अच्छी बनती है, हल्की हल्की मिठास आएगी। पर अगर आप चीनी डालना नहीं पसंद करते हैं तो चीनी को स्किप करें, ऐसे भी ये सब्ज़ी अच्छी बनेगी। और चीनी डालकर इसे थोड़ा चला लें तो बिना मसाले और बिना तेल की lauki ki sabji बनकर हमारी तैयार है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। और फ्रेंड्स, recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you for watching.